आजमगड के साथ साथ स्रावस्ति, मुराबावाद, चित्रकूट, अलीगड, जबलपूर, ग्वालियर, लखनव, पूने, कोयापूर, दिल्ली और आदमपूर इतने सारे एरपॉर्ट्स पर नए टर्मिनल भवन का उद्गाटन हुआ है और इन टर्मिनल्स के लिए कितनी तेजी से काम हुआ है इसका एक उधारान ग्वालियर का बिजिया राजे सिंध्या एरपॉर्ट भी है ये एरपॉर्ट सिरफ सोला महिने की अवधी में मन कर तयार हो गया आज कडपा, बेड़गावी और हुबली ये तीन हवाई एड़ो पर नए टर्मिनल भवनों का सिलान्याद भी किया गया है ये सारे प्रयास देश के सामान्य मानवी के लिए हवाई जहाज की आत्रा को और ज़्यादा सहट और सुलब बनाएंगे लेकिन साथियों आप देखे पिछले कई दिनों से मेरे समय की मर्यादा के कारण मैं एक ही स्थान पर से देश के अनेकों प्रोजेक्स का लोकारपन कर रहा है और जब लोग सुनते हैं कि देश में एक साथ इतने एरपोर्ड एक साथ इतने रेल्वे स्टेशन एक साथ इतने हवाई एक साथ इतने आयम एक साथ इतने एम लोग अश्रज हो जा रहे हैं और कभी कभी पुरानी जो सोच रहती दिन हैं तो इसको भी उसी चौकट में बिढ़ाते हैं और क्या कैसे अरे भे यह तो सब चुनाव का मौसम है नहीं अरे महरवान चुनाव के मौसम में पहले क्या हुआ करता था पहले की सरकारों में बैठे विए लोग जनता के आँख में धूल जोकने के लिए गोशनाए कर देते थे कभी कभी ते हिंकी हिम्मत इतनी होती थी कि पार्लामेंट में भी रेलेवे की नहीं नहीं योजनाए गोशिद कर देते थे बाद में कोई पूछने वाला नहीं और जो मैं एनालीजिश करता था तो 30-35-35 साल पहले गोशनाए उनी कभी चुनाव के पहले पथर गाड़ देते थे आकर के फिर खो जाते थे पथर भी खो जाते थे नेता भी खो जाते थे याने सिरफ गोशनाए होना और मुझे आज है जब 2019 के वर्ष में मैं कोई भी योजनाए गोशिद करता था या सिलान्यास करता था तो पहला हेट लाइन यहीं बनता था कि देखो भी यह तो चुनाव है इसलिए हो रहा है आज देश देख रहा है मोदी दूसरी मिट्टी का इंसान है उन्नीस में भी जो हमने सलाम म्याद किये वो चुनाव के लिए नहीं किये थे आज उसको धराप तल पर उतरते हुए देख सकते हैं उद्गादर कर चुके हैं और आज चौबिस में भी कोई महरबानी करके इसको चुनाव के चस्मों से न देखें ये विकास की मेरी अनंत यात्रा का अभियान है और मैं 2047 तक देख सो विशित भानत बनाने के संकल्प के लिए तेज गती से दोड़ रहा हूँ तेज गती से देश को दोड़ा रहा हू दोस्तों जितने लोग अंदर पहड़ां में है उससे जंदा धूप में तप रहे भईया यह प्यार अदभूत है साथियों एरपोर्ट हाइवे और रेलवे से जुड़े इंफ्रास्रक्टर के साथ साथ पढाई पानी और परियावरन से जुड़े विकास कारियों को भी यहां नई गती मिली है इन विकास परियोजनाओं के लिए मैं उत्तर प्रदेश और देश के सभी राज्यों की जनता को बधाई देता हूँ मैं विशेश रुप से आजम गड़ के लोगों का आभार व्यक्त करता हूँ वो इतनी बड़ी संझाम है हमें आशिरवाद देने आये है और आजम गड़ के मेरे भाई भैन मोधी की एक और गारंटी सुन लीजिए बताओं आजम गड़ के मेरे प्यारे भाई भैन मैं आपको एक और गारंटी देता हूँ सुनाओं आप बताएं तो बताओं बताओं देखिए ये कल का आजम गड़ अब वो गड़ है ये आजनम गड़ है ये आजनम गड़ विकास का गड़ रहेगा आजनम रहेगा अनेंत काल तक इविकास का गड़ बना रहेगा ये मोदी की गारंटी है दोस्तों साथियों आज आजम गड़ में एक नया इतिहास लिखा जा रहा है यहां से लेकर विदेश तक जे भी आजम गड़ कर रहेवाला हो सबके आज बहुत खुशी मिलत होई ये पहली बार नहीं हो एकरे पहले जब हम पुर्वांचल एक्सप्रेश वेका उद्गाटन कहीनी तब आजम गड़ के सब आजमी कहात रहे कि अब लखनव में जहाज से उतर के हमन इहां धाई गंटा में आजब अब तब आजम गड़ में आपन जहाज उतरे का ठिकाना होई गेल एकरे अलावा मेडिकल कालेज और उनिवर्सिटी मने के काना पढाई और दवाई के इंतिजाम के लिए भी बनारत जाय का जरुरत कमपड़ी साथियों आपका ये प्यार और आजम गड़ का ये विकास जातिवाद परिवारवाद और वोट बेंक के भरो से बैठे इंडी गठवंदन की निंद उड़ा रहा है पुर्वान चलने दसकों तक जातिवाद और तुष्टी करण की राजलीती देखी है और पिछले दस वर्सों में ये छेत्र विकास की राजलीती भी देख रहा है और साथ साल से योगी जी के नेत्रोहत्व में उसे और गती मिली है यहां के लोगों ने माफिया राज और कटरपंद के खत्रों को भी देखा है और अब यहां के जनता कानून का राज भी देख रही है आज यूपी में अलीगर्ट, मुरादाबाद, चित्रकोट और स्रावत्सी में जैसे जिन शहरों को नए एरपोर्ट टर्मिनल्स मिले हैं उन्हें कभी यूपी का छोटा और पिछड़ा शहर कहा जाता था उनकी कोई पूछने माला नहीं था अब यहां भी हवाई सेवाएं शुरू हो रही है क्योंकि इन शहरों में तेजी से विकात हो रहा है यहां अउद्योजिक गतिवितियों का विस्तार हो रहा है जिस तरह हमारी सरकार जन कल्यान की यूजनाओं को मेट्रों सहरों से आगे बढ़ा कर छोटे शहरों और गाव द्यहां तक ले गई वैसे ही आधुनिक इंफ्रासक्तिर के काम को भी हम छोटे छोटे शहरों तक ले जा रहे हैं छोटे शहर भी अच्छे एरपोर्ट अच्छे हाइवेट के उतने ही हकदार है जितने ही बड़े मेट्रों शहर है और भारत में जो तेजी से अर्बनाइजेशन हो रहा है उसका जो प्लानिंग तीस साल पहले होना चाहिए था वो नहीं हुआ हम उसी को धान में रखते हुए और टियर टू टियर ट्री सिटी उनकी तांकत बढ़ा रहे हैं ताकि अर्बनाइजेशन रुके नहीं और अर्बनाइजेशन एक आउसर बन जाए उद्धिशा में हम काम कर रहे हैं सबका साथ सबका अभिकास का यही विजन डबल इंजीन की सरकार का मूल मंत्र है साथियों आज आजमगर्ड मव और बलिया को कई रेल्वे प्रोजेक्स की सोगात मिली है इसके अलावा आजमगर्ड रेल्वे स्टेशन का भी विकास किया जा रहा है सीतापूर, साहजहापूर, गाजीपूर, प्रयागराच, आजमगर्ड और कई दूसरे जुलों से जुड़ी रेल्व परी योजनाओं का लोकारपन और सिलान्याज भी हुआ है प्रयागराच, राइबरेली, प्रयागराच, चकेरी और शामली पानिपत समेत कई हाइवेज का लोकारपन शिलान्याज भी अभी अभी मैंने किया है प्रदान मंत्री ग्राम सड़क योजना के तहर पाँच हजार किलोमेटर से जादा सड़कों का लोकारपन हुआ है ये बढ़ती हुई एक कनेक्टिविटी पुरवाण चलके किसानों के लिए यहां के नवजवानों और उद्यमियों के लिए एक सुनहरा भविष्य लिखने जा रही है साथ यो हमारी सरकार की प्रात्विक्ता है कि किसानों को उनकी उपच का सही दाम बिले आज पहले की तुन्ना में कई गुना बड़ी हुई MSP दी जा रही है गन्ना किसानों के लिए भी इस साल लाबकारी मुल्य में आठ प्रतिशत की वृद्धी की गई है अब गन्ने का लाबकारी मुल्य तीन सो पंदरा रुपिय से बढ़कर तीन सो चालिस रुपिय प्रतिपिंटल हो गया है आजमगर तो गन्ना बेल्ट में गिना जाता है आप लोगों को याद है ना कि कैसे इसी उत्तर पदेश में जो सरकार चलाते थे ना वो गन्ना किसानों को कैसे तरसाते थे कैसे रुलाते थे उनका पैसा ही तरसा तरसा कर दिया जाता था और कभी-कभी तो मिलता भी नहीं था ये भाजपा की सरकार है जिसने गन्ना किसानों का हजारों करोड का बकाया खत्ब कराया है आज गन्ना किसानों को सही समय पर गन्ने का मुल्ड मिल रहा है गन्ना किसानों की मदद के लिए सरकार ने और भी नए छेत्रों पर बल दिया है पैट्रोल में मिलाने के लिए गन्ने से इथेनॉल बनाया जा रहा है खेत में जो पराली है उससे बायो गैस बन रही है इसी यूपी ने चीनी मिलों को कोडियों के दाम बिकते और बंद होते देखा है अब चीनी मिले भी शुरू हो रही है और गन्ना किसानों का भाग्य भी बदल रहा है केंद्र सरकार जो पी-एम किसान सम्मान निदी दे रही है उसका लाभ भी यहां के किसानों को मिला है अकेले आजमगर के ही करीब आठ लाग किसानों को पी-एम किसान सम्मान निदी के दो हजार करोड रुप्य बिले है साथियों इतने बड़े स्तर पर विकास की इतनी तेज रफ्तार तभी मुम्किन होती है जब सरकार सही नियत और इमामदारी से काम करती है ब्रस्चा चार में डुबी परिवारबादी सरकारों में इतने बड़े पैमाने पर विकास कारिय और संभव था पिछली सरकारों में आजमगर्ण और पुर्वांचन ने पिछडे पन की तकलीपी नहीं उखाई बलकि इस दोर में यहां की छबी खराब करने भी भी कोई कमी नहीं छोड़ी गई और योगी जी ने अभी बड़ी आवलन किया है इसमें रिपीट नहीं कर रहा हूँ आतन को बहुगोल को सरवक्षण लिया गया वो पुरे देश ने देखा है इस परिस्तिति को बदलने के लिए यहां के युगाओं को नए आवसर देने के लिए भी डबल इंजिन सरकार लगातार काम कर रही है हमारी सरकार में यहां युवाओं के लिए महराजा सुहल देव राज्य विश्विवी डाले की नीव रखी गई उसका सुभारम भी किया गया आजमगड मंदल के हमारी युवाओं को लंबे समय से सिक्षा से लिए बनारस गोरगपुर या प्रयागराज जाना पड़ता सा बच्चों को दूसरे जहर पढ़ने के लिए भेजने पर माबाप पर जो आर्थिक बोज पड़ता है वो भी मैं समझता हूं अब आजमगड का ये भी सुविदाल है हमारे युवाओं को लिए उच्च शिक्षा के रास्ते को आसान करेंगे आजमगड महू गाजिपूर और इसके आप बास के कई जिलों के बच्चे इस उनिवर्सिटी दे शिक्षा गहन करने आ सकेंगे आप लोग बताईए ये उनिवर्सिटी बन जाए से आजमगड महू वालन के खाइदा होई के ना होई के ना सात्यों उत्तरपदेश देश की राजलिती भी ताय करता है और उत्तरपदेश देश का विकास भी दिशात ताय कर रहा है यूपी में जब से डबल इंजिन सरकार आई है यूपी की तस्वीर और तक्दीर दोनों बढ़ले है आज उत्तरपदेश केंद्रिय योजनाओं को लागू करने में सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला राज्यों में है इसलिए मैं नहीं कह रहा हूँ कि मैं उत्तरपदेश का सामसाद हूँ आज उत्तरपदेश अंग्रिम पंक्ति में आके खड़ा हो गया है बीते भर्षों में डबल इंजीन की सरकार ने उत्तरपदेश में लाखो करोड उपिये के विकास कारिये कराए है इससे ना सिर्व यूपी का इंफ्रास्रक्टर बढ़ला है बल्कि युवाओं के लिए लाखो नए अउसर बढ़े है आजूपी की पहचान रिकॉर्ड मात्रा में आ रहे हैं निवेश से हो रही है आजूपी की पहचान ग्राउंड ब्रेकिंग सरिमनी से हो रही है आजूपी की पहचान एक्सप्रेस बेकिन नेटवर्क और हाइवेश से हो रही है यूपी की चर्चा अब बहतरुन कानून विवस्ता को लेकर हो जाती है अयोध्या में फब्वे राम मजिर का जो सद्यों पुराना इंतजार था वो भी पुरा हो गया है अयोध्या, पनारस, मधुरा और कुशिनगर के विकास के इसे यूपी में परियट अन्वियर बहुत तेजी से बड़ा है उसका लाम पुरे राज्य को मिल रहा है और यही गारंटी दस साल पहले मोदी ने दी थी आज आपके आशिरवाद से वो गारंटी पूरी हो रही है साथियों, उत्तरप्रदेश जैसे जैसे विकास की बुलंदियों को चू रहा है तुष्टी करण का जहर भी कमजोर पड़ रहा है पिछले चुनाओं में आजम गड़ की जनता ने भी दिखा दिया कि परिवार के लोग जहां अपना गड़ सबचते थे वो दिलेश जैसायक नुजवान उसे ड़ा देता है इसलिए परिवारवादी लोग इतने बौखलाय हुए हैं आए दिन मोदी को लगातार गाली दे रहे हैं यह लोग कह रहे हैं कि मोदी का अपना परिवार नहीं है यह भूग यह लोग भूल जाते हैं कि मोदी का परिवार देश की 140 करोड की जनता यह मोदी का परिवार है और इसलिए आज हिंदुस्तान के हर कौने से आवाज हो रही है हर कोई कह रहा है मैं हूँ मैं हूँ मैं हूँ मैं हूँ इस बार भी यूपी की पूरी सफाई में आजमगड को पीछे नहीं रहना है और मैं यह जानता हूँ मैं यह अच्छी तरह जानता हूँ कि आजमगड जौन चांच जाला उप कर लेवला इसलिए मैं इस धर्ती से यही आवान करता हूँ जो देश कह रहा है जो उत्तरपदेश कह रहा है जो आजमगड कह रहा है उसी को मैं आवान करता हूँ अपकी बार चार सो पार अपकी बार अपकी बार अपकी बार अपकी बार अपकी बार आज के विकास कारियों के लिए सभी छेत्रों के लोगों को मेरी धेल सारी सुब कामरा है इतने सारे विकास कारिय आजम गड के इतिहास की पहली गटना है ये विकास का उत्सव है मैं आप लोगों से एक आगर करता हूँ मेरी बात मानोगे सब लोग ज़र आप पूरे आवाद से बताईए तो मैं बताओ मेरी बात मानोगे करोगे अचा ऐसा करते हैं पहले अपना मोबाइल फोन बाहर दिकाल लिए मोबाइल फोन बाहर दिकाल करके उसके फ्लेश लाइट चालू कीजिए सब के सब अपने मोबाइल की फ्लेश लाइट चालू करे देखिए ये विकास का उत्सव है ये है विकास का उत्सव ये है विक्षित भारत का संकल्प ये है विक्षित आजम गड़ के विकास का संकल्प मेरे साथ बोले भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्वाद